मौरक्न mów नमस्कार मैं हूआ अवनति का लिए और आप देखश रहे हैं मैं बेटी हूँ आज जस बेटी से हम आपको मिलवाने वाले हैं वो बेटी रेखी की संगarden की एए और साथ ही समाज के लिए कुछ करने की चाहा रखती है इस बेटी से हम आपको मिलवाएंगे लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट आप देखिए शू फोर एवरी फूट और सभी को भर पेट खाना मिले इसी उदेश के साथ आउ संकल्प लें सस्था काम कर रही है अक्सर जरूरत मंद बच्चों को वर्टी से लेकर किताबूं तक सब समाच सिवी सस्थाओं की और से मिल जाता है लेकिन पैरों के लिए जूतों की कमी पूरी नहीं होती लेकिन यहाँ पर ये बेटी है जो इस कमी को दूर करनी में लगी है ये बेटी कोई और नहीं बलकि ये है ग्रांड रेकी मास्टर नीना खन्ना एक और जहां नीना खन्ना समाज सिवा में जुटी है तो वहीं दूसरी और रेकी के सर्ये लोगों के चीवन की समस्याओं को दूर करने में चुटी है तो चलिए मिलवाते हैं आपको हमारी आज की बेठी नीना खना से और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है नीना खना जी स्वागत है आपका खबर अभी तक बार नमस्कार आपको नीना जी गुरुमा भी कहा जाता है जी क्योंकि मैं हीलिंग करती हूँ रेकी मास्टर हूँ तो लोग गुरुमा के नाम से बुलाते हैं प्रेम से जी तो हीलिंग करती है आप और इसलिए लोग जो है प्यार से गुरुमा के नाम से भी जानते है नीना जी को लेकिन गुरुमा किस तरह से जो है हील करती है लोगों को कॉस्मिक एनर्जी के द्वारा हील किया जाता है ये तो आपने सुना ही होगा रेखी एक ऐसी शक्ती है जिससे हम किसी तरह की भी बिमारी फानेंशल प्रॉब्लम्स, स्ट्रेस, जॉब में दिक्कत होना बच्चों के लिए माइन कॉंसेंट्रेशन में प्रॉब्लम होना या आपसी समंदों में दराराना और किसी भी तरह की ऐसी समस्या ना कि व्यक्तियों में ही बलकि हम पैट में और प्लांट्स में भी रेखी दी जा सकती है इसमें हम लोग हमारे रोजबरा की जीवन में इदर उदर की बहुत सी ऐसी घटनाएं घटती रहती हैं जिससे हम आपस में बातचीत करते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बातचीत हो जाती है जो negative होती है और वो negativity हमारे आसपा से कटी होती रहती है तो रेखी क्या करती है इस negativity को दूर करके आपके शरीर में साथ चक्रा हैं उन चक्रा को activate करती है और उसमें energy cosmos से ग्रहन करके transfer कर दी जाती है उससे सभी को लाब होता है स्वासलाब, खुबसूरती बहुत तरह की करती है यह इतना vast subject है कि इसमें कोई अंत नहीं है अगर मैं गिनवाना शुरू करूंगी तो बहुत समय इसी में लग जाएगा आप जो चाहते हैं आपको उससे प्राप्त हो सकता है लेकिन कैसे work कैसे करता है पहले तो हम लोग शुरू में touch healing से करते हैं पहले तीन classes हम की शक्ती को उस व्यक्ती में transfer करते है जिसको जो बिमारी है जिसकी जो समस्या होती है जब उसको तीन on the жить Indian में पता चलने लग जाता कुछ आप चाहा है मन में वो भी पूरी हो सकती है जी बिलकुल बहुत से लोग आते हैं यहां मंदिर में slip लिख के डाल जाते हैं और आप उन लोगों से भी मिल सकती है जिनकी चायम पूर्ण होती है ऐसे आसपास बहुत से लोग है लेकिन इनसानों का क्योंकि वो बात आपकी समझ सकते हैं और साथ ही जस तरह से जो समझतिया है अगर आपको जानना चाहते हैं आपको जानकारी भी मिल सकती है लेकिन आपने का कि पैट्स और प्लांट्स में भी यह वर्क करता है तो वो कैसे होता है जी बिलकुल करता है उसको प्यार से सर पे हाथ फेर दें तो उसको बड़ा अच्छा लगना शुरू हो जाता है इसी तरह से जो रेखी शक्ती है ये किसी मास्टर के द्वारा ही सीखनी चाहिए और फिर इसको इस्तमाल करना चाहिए जब हम किसी मास्टर से इसको सीख लेते हैं तो ये शक्ती हमारे हाथों और पैरों से बहनी शुरू हो जाती है और फिर हम किसी भी चीज को अपने हाथों से हील कर सकते हैं तो एनरजी वो शक्ती तो आपने कितनी साल पहले इस रेकी के बारे में जाना और कौन आपके मास्टर थी, कैसे आपको पता चला इसके बारे में? मुझे 23 साल हो गए रेकी करते हुए, मैं विदेश में थी, अफ्रीका में, वहाँ पर प्रोफेसर चैतन अगरवाल और मीना अगरवाल उनकी पतनी, वो लोग आई-टी यूनिवस्टी में प्रोफेसर थे, वहाँ मुझे इसके बारे में पता चला, मुझे इसके बारे में ज कि वाक्य इसमें कुछ है, तो धीरे-धीरे मेरा विश्वास बढ़ता गया, हाला कि मैं गई तो किसी और के साथ थी, लेकिन मेरा इंट्रेस्ट बहुत जादा बढ़ गया, और मैंने इसको सीखा उन से, पहले मैंने फर्स डिग्री करी, सेकिंड करी, थर्ड, थर्ड, थर् में पास लोग आते रहते हैं, मेरे ख्याल से मुझे याद नहीं पड़ता कि सौ में से एक लोगों भी ऐसे आये हों, जिनको कुछ ना कुछ फाइदा ना हुआ हो, मैं यह नहीं कहरी कि सौ प्रतिशत होता है, यह सामने वाली की सित्ती पर भी निरभर करता है, कि वो उसको कैसे एकसेप्ट कर रहा है, हम तो देंगे, हमारा काम है देना, लेकिन सामने वाला उसको कैसे एकसेप्ट कर रहा है, उसके उपर भी डिपेंड करता है, सारा तर लोगों की समस्या हैं दूर होती है, और उनकी बिमारी ठीक हो जाती है, लेकिन किस तरह से आप अपने जीव तक कि मेरा बिसनस था, आफरीका में मेरे शोरूम थे, वहाँ पर मैं शॉप में बैठी होती थी, और अगर बारिश आ गई, और मैं घर मेट को फोन लगाती थी, जल्दी जाओ, कपड़े उतारो, भीग जाएंगे, अला कि ये कोई बड़ी बात नहीं है, भीग गए तो ठीक है, फिर सूख जाएंगे, लेकिन मैं इतना restless हो जाती थी, कि मैं उसको 5-6 call कर देती थी, चाहे उसने उतार ही लिये होते थे, और बड़ी छोटी-छोटी बात में खीच जाती थी, जल्दी से restless हो जाती थी, मैंने एक हफते की healing के बाद ही ये महसूस किया, कि मैं बहुत शा लगा के हर काम को करना शुरू किया, और मेरा बिसनस भी दिन बर दिन ग्रो होता चला गया, उसके बाद मैंने कभी पीछे मुण के नहीं देखा, तो इतना फायदा आपको हुआ, लेकिन गुरुमा आपने जस तरह से बताया कि meditation जो है वो बहुत जरूरी है इसके लिए, न देखते हुए भी कर सकते हैं, आप इसको ट्रेन में जाते हुए, कार में जाते हुए, तो भी आप कर सकते हैं, ये तो इतनी सरल और आसान विदी है कि आपने जरा सा याद किया और वो आपके साथ है, और जिस प्रकार से आप घुड सवारी और तेराकी एक बार सीखने के बात कभी नहीं भूलते उसी तरह रेखी एक बार आप सीख लें तो जीवन पर आपके साथ रहती है। अक्सर ध्यान लगाती है और यहीं से ये बेथी उसी शक्ति को एकत्रित करती है। जिसकी मदद से ये बाद में लोगों की समस्याओं का निवारन करती है। तो तब से मेरे मन में काम करने की इच्छा थी। जी बिलकुल थी। पहली बात तो ये कि मैं मैंने सिर्फ ग्रेजुएशन करी थी और मेरी शादी हो गई थी बहुत छोटी उमर में। तो तब से मेरे मन में काम करने की इच्छा थी। मेरे फादर लेक्षरार थी दिली उनिवरस्टी में। वह हमेशा कहते थे कि बटा खूब पढ़ो, खूब पढ़ो। और शादी हो गई और आर्मी आफिसर्स की पोस्टिंग दूर रहती थी। कि दुबारा कभी मौका नहीं मिला पढ़ने का लेकिन इच्छा थी कि मैं कुछ पढ़ू या मैं कुछ काम करूँ। तो दीरे दीरे फिर मैंने अपना कुछ काम शुरू किया और मेरी हजबन ने मुझे बहुत सपोर्ट किया मेरी फैमिली से भी मुझे बहुत सपोर्ट मिला तो मैंने अपना काम शुरू किया उसी काम को विदेशों में भी आगे जाके बढ़ाया और इंटरनेशनल लेवल मैंने बहुती प्रशंसा हासल की इसलिए मेरे मन में हमेशा से इच्छा रही है कि हर लड़की को अपने पाउं पे खड़ा होना बहुत ज़रूरी है लेकिन साथी समाज के लिए भी आप जो है बहुत कुछ करने की चाहा रखती है और बहुत कुछ कर भी रही है आउस अंकल पलो संस्था के मात्यम से तो कैसे आपकी संस्था काम करती है प्रमेरी संस्था वुमन इंपावर्मेंट के लिए काम करती है, जैसे मैंने आपको बताया, कि बच्च्पन से ही एक मन में रहा कि बेटी होती है, तो पहले माता पिता के अंडर रहती है, उनकी आग्या का पालन करती है, तो इसके बाद भी मैंने अकसर देखा है कि जब सुनती है उसको independently कुछ भी करने का हग हमारे हिंदुस्तान में नहीं दिया गया है वह चीज मुझे बहुत खलती थी और मैं ऐसे बहुत से लोगों के साथ मिलके जो अपने आप से अपने बलबूते पर जो लड़कियां कुछ करना चाहती हैं उनको मैं support करती हूं जिस तरह के भी साहता हो सके उनको देते हैं उनको education की field में उनको short courses करवाते हैं उनको financial सिलाई की machine या कहीं कुछ भी काम और करना होता है तो हमारे संस्था के सभी व्यक्ति उनको मदद करते हैं जैसे आपने बताए कि women empowerment के लिए आप काम करती हैं क्योंकि पहले होता था कि बेटियों को लेकर जो समाज में एक अच्छी सोच नहीं थी बेटियों को एक बोज जो और मेरे in-laws की भी सोच बहुत खुलिये हुई थी स्वतंत्र विचारों के थे लेकिन मैंने आसपास ऐसा महौल देखा है कि बेटियों को सवतंत्रता नहीं मिलती एक चोटा सा एक्जामपल में आपको देती हूं जब मैं कॉलेज में थी और मैं एक दफ़े बिंदी लगा क पांच बेजे से पहले घर आ जाओगी तो मुझे ये सब चीजें बहुत खटकती थी कि जो लड़कों को इंडेपेंडेंडेंस मिलती है वो लड़कियों को कुई नहीं मिलती है घर में भी कोई भेटभाव जैसा आपने क्योंकि जिस तरह से बेटियों को जो है लड़कों से पीछे रखा जाता था बेटियों से पीछे रखा जाता था हाला कि आपको समय दे दिया गया कि इतने बजे वापस आना है लेकिन बेटे को बढ़ावा मिलता था वहाँ पर नहीं था कोई भेदबाव नहीं था भाई और बहन में मेरा एक ही भाई है और मुझसे बहुत है लेकिन थोड़ा एक छोटा सा ऐसा कुछ हुआ तो मेरे मन में वह बात कहीं रह गई कि बेटियों को क्यों टोका जाता है बेटों को क्यों नहीं टोका जाता हाला कि मेरे फादर भी बहुत स्वतंत्र विचारों के थे कभी-कभी ऐसा होता एक छोटी सी बात भी आपको य अगे बढ़ जाएं, ऐसा नहीं है कि जो बहुत बड़े बड़े परिवारों की लड़कियां है, वही MBA कर सकती है, और इंजीनियर डॉक्टर्स बन सकती है, या पाइलट बन सकती है, जिनके पास पैसा नहीं भी होता, अगर उनमें भी काम करने की इच्छा है, शक्ती है, तो कोई कुछ भी कर सकती है, बस एक हांसले और हिम्मत की जरुरत होती है, बस वही काम मैं कर रही हूँ, कुछ लोगों के जीवन में मुस्कुराहट, दूसरी एक और बात, जब भी हम विदेश से आते थे, तो मैं हस्बेन कहा करते थे, देखो यहां सड़क पर कोई हस्ता नह करो नमस्ते करो, कोई जवाबी नहीं देता है, जबकि विदेशों में ऐसा नहीं होता, अगर आप हेलो करते हो तो कम से कम हेलो, तो मुस्कुरा के करी देते हैं, या मुस्कुरा देंगे, उनको भी लगता था, बहुत की लोग हस्ते नहीं हैं, यहां लोग हर समें चेहरे परिशानी है तो मैंने ये mission मना लिया कि मैं चाहूंगी कि हर व्यक्ति हस्ता हुआ दिखे और मैं जीवन में अगर दस लोगों को भी मुस्कुराना सिखा पाई तो मेरा जीवन स्वार्थ हो जाएगा और ये काम परमात्मा ने मेरी बहुत मदद करी और बहुत से लोगों को इस से आराम मिला और आज वो बहुत खुश है यहां तक की 65-70 साल की बूड़ी ओरतें जो स्टिक पकड़के चलती थी और जिनके पैरों में प्रॉब्लम थी आज वो बहुत खुश हैं बहुत एक्टिव हैं हमारे यहां पर ही और बड़े अच्छी से जीवन को व्यतीत कर एक प्रण था जिसको आप पूरा भी कर रही हैं वाकई में गुरुमा से मिलकर मुझे भी लगा कि जो इनका स्वभाव है बहुत पॉजिटिव एनरजी जो है वो मिलती है आपको साथ में अकर स्माइल आप खुद करते हैं स्माइल विखेड़नी की आपकी कोशिश भी है स मैं अकसर किसी को रोक लेती हूं और उसको पूछती हूं क्या हुआ तो मैं और उसके साथ दो चार-पांच मिनट वेतीत करती हूं उसकी बात सुनती हूं अगर कुछ ना भी कर सकूं तो उसको एक चोटा सा एक फल या एक बिस्किट का पैकेट दे दूगी तो बच्चे के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है मैं मुझे वह बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छा काम आप कर रही है नीना जी लेकिन साथी आगे क्या कुछ तयारी है क्योंकि समाज के लिए जिस तरह से आपने का वुमेन इंपावर्मेंट के लिए आप काम कर रही हैं रहने की पढ़ाई की खाने पीनी की सुविदा नहीं है एक ऐसा संस्था बनाई जाए जहां पर कि उन लड़कीं को सहारा दिया जाये जिनका कोई नहीं है और उनके पढ़ाने की पढ़ाई से लेके उनकी जौब तक का जिम्मा उठाया जाया और उनको इस काबिल बना के को समाज में एक उच्छ स्थान दिलाया जाए। साथी इनिरा जी क्योंकि आपने क्योंकि जिस तरह से आपने पूरी आपकी लाइफ रही है क्या आप गर्व से कहती है कि हां मैं बेटी हूं। जी बिल्कुल मुझे बहुत गर्व है कि मैं एक बेटी हुँ और यह काम एक बेटी ही कर सकती है कि लड़की का दर्द और दुख जो एक माह समझ सकती है वो पुरुश इतने अच्छी तरह से नहीं समझ सकते ह। आज कि समाज में हाला कि बराबरी जो है वो अब कुछ हतक मिलने लगी है बेटियों को बेटों के मुकाबलेadah कम से कम वह चीज अब बदली है समाज में परिवर्ता ना रहे लेकिन फिर भी बहुत सारी चीजे बहुत सारी इंसिदेंट ऐहते होते हैं जहापर हम+, आभी भी फेस करना पड़ता है वेटियों को ऐसे लोगों की लिए जो बेटियों को कम तर आखते हैं ऐसे लोगों को आपको संदिश देना चाहरे यह जर्य बेटे और बेटी को बराबर समय, उन्हें बराबरी का हग दें, उन्हें एजुकेशन का, पहनने ओरने का, घूमने फिरने का, बराबर से हग दिया जाए, बेटियों को सेल्फ डिफेंस के कोर्सिस कराए जाए, जिनसे कि आजकल जो सडक पे बहुत सारी वारदाते हो जाती ह बलतकार या रेप वगरा होते हैं, तो उससे वो अपने आपको खुद बचा सके हैं, आजकल इस तरह के बहुत से स्कूल और संस्थाएं खुली हैं, तो हर लड़की को अपने लिए सेल्फ डिफेंस में कुछ ना कुछ करना चाहिए, ताकि वो खुद को बचाने में सक्ष सक्षम रहें और उसको बराबरी का हक मिले हैं, तो हर बेटी को खुद जो है सक्षम होना पड़ेगा, आत्म निर्भर होना पड़ेगा, किसी के ओपर आप निर्भर ना रहीं और इसके लिए जरूरी है कि आप खुद को इतना मजबूत बना ले कि कोई आपको रुग भी मैं बेटी हूँ, मैं आज के लिए बसत नहीं, अगले हफते आपकी मुलाकात कराएंगे एक और ऐसी ही बेटी से, फिलाल दीजे इजाज़त, नमस्कार